आज की वीडियो में बात करेंगे कि ये जो हवा में रूई की तड़ा दिखने वाले बादल हैं उनका वजन आखिर में कितना होता है तो चलिए देखते हैं बादल भले ही देखने में हलके लगते हूँ, लेकिन एक एक बादल का वजन सो सो हाथियों के वजन से ज़्यादा होता है, एक बादल का ओसत वजन एक दशमलब एक मिलियन पाउंड होता है, इसे किलो ग्राम में बदले तो यह लगबग साड़े चौर सो हजार किलो ग्राम ह यानि इसे आप सौ हाथियों से जादा का वजन मान सकते हैं। सवाल यह है उठता है कि जब बादलों का वजन इतना होता है तो वे गिरते क्यों नहीं है। तो बता दे विज्ञान इस पर एक थियोरी देता है। इसके मताबिक हवा में हर तरफ पानी वाश्प के रूप में मौजूद है। यही जल वाश्प वाली गर्म हवा उपर उठती है तो धीरे धीरे थंडी होने लगती है। फिर इसमें जमा पानी जब एक साथ आता है तो छोटी छोटी बूंदों के आकार में खटा होने लग जाता है। इसे हम आम भाशा में बादल कहते हैं। बादलों में मौजूद पानी की बूंदे इतनी छोटी होती हैं कि गर्म हवा इने असानी से उपर उठा देती है। बाद में जब यह भाप पानी की बड़ी बूनों में बदलती हैं तब ये बादल बारिश, ओले या बर्फ के रूप में नीचे गिरने लगते हैं। जब तक ऐसा नहीं होता तब तक ये छोटी छोटी बूंदे हवा में ही तैरती रहती हैं और नीचे नहीं गिरती हैं।